हे गाइस, देखो कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जिनके ऊपर रिसर्च करना पड़ता है सर, देखना पड़ता है, जानकारी इकट्ठा करना पड़ता है। जब आप समझोगे ना सर तो आपको अच्छा फील होगा बिल्कुल। और याद रखिए, किसी चीज़ को खरीदने से पहले सर समझो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा सर। अभी मान लेते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ सर। गर्मी के मौसम में सर, गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है ना भाई, तो आप गए दुकान में कुछ खरीदने के लिए ताकि अपने रूम को ठंडा कर पाए सर, गर्मी से बचा जाए। आपने सामने वाला दुकानदार को बोला, यार मेरे रूम में बहुत गर्मी होती है, मेरे रूम में बहुत गर्मी होती है, ठीक है गर्मी तो है ही, कैसे मैं उसमें कंफर्ट कर पाऊँ, कुछ बताओ यार, ऐसा कुछ ऐसा कुछ तो दो, ठीक है। तो बोलता है ठीक है पेमेंट करिए सर, मैं आपको भिजवा देता हूँ। तो सर आपने उसको पचास हज़ार रुपये पेमेंट दे दिया। कितने दे दिए? पचास हज़ार रुपये पेमेंट दे दिया सर। आपके घर में आता है सर एक मस्त फर्स्ट क्लास कूलर सर एक। आप लोगों ने पचास हज़ार का कूलर, हाँ तो क्या सर पचास हज़ार में एसी लेकर जाओगे तुम, क्या चाहिए पचास हज़ार में? आप लोगों ने सर कूलर तो पाँच दस हज़ार का भी आ जाता, वही तो इसका मतलब दुकानदार ने आपको चूना लगाया। बात समझ गए नहीं समझ गए सर? तो यही होती है चीज़ें सर, यही होती है चीज़ें। आपको पता चल गया कि सर पचास हज़ार में तो एसी आ जाता है, तो भाई कूलर किस हिसाब से मुझे दिया यार, दस या बीस हज़ार का कूलर हुआ है कि नहीं है? तो वही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ सर, समझना पड़ता है Market में कि आप जब पैसा लगा रहे हो तो क्या खरीद रहे हो सर। पचास हज़ार के चक्कर में आपको सर कहीं एसी एसी बोल कर सर आपको कूलर तो नहीं चिपका दिया, या कूलर का नाम ही तो नहीं एसी रख दिया सर उसने, तो कूलर एसी तो नहीं बन जाएगा। उसी तरीके से मैं आपको बस एग्जाम्पल दे रहा हूँ, समझने की कोशिश कीजिए सर। Market में समझोगे तो आगे बढ़ोगे, और नहीं समझोगे तो सर क्या होता है ना कि आप लगभग जो है मतलब महंगी चीज़ें खरीद के चले जाओगे। stock, stock की बात कर रहा हूँ, महंगा खरीद के चले जाओगे, फिर फ्यूचर में आपको कुछ खास बेनिफिट नहीं होगा। stock Market का सर केवल एक ही खेल है, जितना समझोगे उतना ज़्यादा प्रॉफिट करोगे, और नहीं समझोगे तो आपसे ज़्यादा नुकसान कोई नहीं करने वाला सर। तो चलिए समझते हैं सर, सबसे पहले कंपनी का प्रोडक्ट, कंपनी का प्रोडक्ट तो ये फ्यूल बनाने के लिए काम करती है सर। जो आपकी गाड़ी के अंदर जो पेट्रोल होता है ना सर, वो हम बाहर से मंगवाते हैं, हम मतलब मेरा देश बाहर से मंगवाता है, मैं कहाँ से मंगाऊंगा सर, ठीक है। तो क्या है ना सर, ये बाहर से आती है, लेकिन कुछ कुछ कंपनियां सर इसको बनाती है सर, पेट्रोल नहीं बनाती है सर, ये बनाती है सर बायोडीजल। अब ये बायोडीजल क्या चीज़ होती है सर, ये एक रिन्यूएबल टाइप की सर लगभग एनर्जी होती है जो हमारे देश के अंदर ही बनाया जाता है सर। हाँ, अब ये जो देखोगे ना सर, तो बायोडिग्रेडेबल फ्यूल्स होते हैं सर, जो मैन्युफैक्चर होता है इंडिया के अंदर ही। कैसे लगभग वेजिटेबल ऑयल होते हैं ना सर, एनिमल फैट हो जाते हैं, रिसाइकल रेस्टोरेंट ग्रीस वगैरह हो जाता है ना सर, ये सारी चीज़ें से सर इंडिया के अंदर बनाए जाते हैं। मतलब जो वेस्ट होता है ना सर, उसको इस्तेमाल किया जाता है सर, देख सकते हो, ठीक है। और ये क्या होता है ना सर, बड़ी बड़ी कंपनियां खरीदती है, O N G C, B P C L, ये बड़ी बड़ी जो कंपनियां है ना सर, पेट्रोल पंप वाली जो कंपनियां सर, वो ये सब खरीदती है सर, और ख़रीदने के बाद सर वो लोग बेचती है सर। हाँ पूछो कैसे, अभी जैसे मैं आपको बता देना चाहता हूँ, तो ये जो होता है ना सर, बहुत सस्ता होता है सर, बहुत सस्ता, मतलब कहने का मतलब फोर्टी फाइव रुपीज़ में मिल जाता है सर। बेंगलोर के अंदर आपको फोर्टी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगा। और जैसे कहने का मतलब अर्बन एरिया में सोचो फोर्टी फाइव पे मिल रहा है सर, रूरल एरिया में तो सर ये फोर्टी रुपीज़ में ही मिल जाएगा सर, मात्र चालीस रुपये में। पेट्रोल सौ रुपये में सर। अब कहने का मतलब है कि भाई ये वो चीज़ है जो बना सकते हैं। हम्म? पहली चीज़ हम पेट्रोल बना सकते हैं सर? नहीं बना सकते हैं सर, हम इसको बना सकते हैं सर। और इसका प्राइस मात्र चालीस पैंतालीस रुपये आता है सर। डिपेंड करता है स्टेट टू स्टेट कैसे पेट्रोल का प्राइस होता है ना सर, डिपेंड करता है, कहीं पे एक सौ दस रुपये, कहीं पे एक सौ पाँच रुपये, कहीं से एक सौ दो रुपये, ये डिपेंड होता है ना उसी तरीके से सर। मान लीजिए फोर्टी, फोर्टी से फोर्टी फाइव रुपीज़ का प्राइस होता है सर, तो ये बड़ी बड़ी कंपनियाँ खरीद लेती है सर और इससे इनको बहुत फ़ायदा होता है सर। और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे एथेनॉल, मेथनॉल, जो मैंने आपको बोला ना sir, non eatable vegetable oil, ये बहुत सारी चीज़ें सर इन कंपनियों का सर रॉ मटेरियल है सर। और ये कंपनी जो भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करती है वो सर इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहती है सर, इन्वायरमेंट को सर ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाती है। और यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कितने किलो लीटर ये बना लेती है, ये कंपनी का कैपेसिटी बताया जा रहा है, प्रोडक्शन कैपेसिटी। ये देख सकते हो सर, ये जो लगभग आपको देखने को मिलता है ना मक्का वगैरह जो देखने को मिल जाता है, कॉर्न्स वगैरह, उससे भी सर ये कंपनी ये सारी चीज़ें बना लेती है सर। और ये, ये कंपनी कितनी की है सर, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये कंपनी है ही सर हज़ार करोड़ की। और इस कंपनी को एक एक दिन में सर पाँच पाँच सौ करोड़ का ऑर्डर मिल जाता है सर। हज़ार करोड़ की कंपनी है, पाँच सौ करोड़ का ऑर्डर, ऑर्डर मिल जाता है सर। और इस कंपनी के पास ऑलरेडी पहले से लगभग जो है हज़ार करोड़ के आजू बाजू का ऑर्डर है सर। कंपनी के पास ऑलरेडी हज़ार करोड़ का ऑर्डर पड़ा हुआ है सर, सोच लो। और ये जो कंपनी काम कर रही है ना सर, ये थोड़ा सस्ता पड़ता है, तो इस वजह से सर ये देख सकते हो शुगर केन वगैरह आपको देखने को मिला है ना सर, मक्का वगैरह आपको देखने को मिला है ना, ठीक है, कॉर्न्स वगैरह, तो ये सारी चीज़ों से सर ये लोग बनाते हैं इंडिया के अंदर। अब इससे होता क्या है कि सर इंडिया के अंदर कि किसानों को भी बेनिफिट होता है और उसके बाद सर ऐसी कंपनियों को भी बेनिफिट होता है सर। हम्म, ये यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। और यही चीज़ यहाँ पर देखोगे तो बताया जा रहा है ये जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ सर इनके क्लाइंट है सर, इनके क्लाइंट है, यहाँ देख सकते हो बताया जा रहा है इंडियन ऑयल, एचपी आपको बताया जा रहा है, बीपीसीएल है सर। और ये ये भी बोल रही है कि यहाँ देख सकते हो blending in biodiesel less than one percent sir, Indian government setting goal to take this level बताया जा रहा है फाइव परसेंट सर, मतलब पाँच गुना लेके जाना चाहते हैं सर 2030 तक। सोचो, केवल आप सोचो कि सर इसको पाँच गुना लेके जाना चाहते हैं तो कहने का मतलब है सर सेल्स भी पाँच गुना बढ़ेगा सर यहाँ पर, मतलब सेल्स बढ़ेगा तो सर प्रॉफिट भी तो पाँच गुना बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो जीएसटी में भी सर छूट दिया जाता है, इनपुट क्रेडिट बताया जा रहा है ट्वेल्व परसेंट आपको देखने को मिलता है। एक चीज़ याद रखिएगा कि हमारे देश की सरकार कुछ भी करने को तैयार है, बस पेट्रोल और डीजल हमें ना खरीदना पड़े। सर पेट्रोल और डीजल खरीदने से हमें बहुत ज़्यादा पैसा देश के बाहर भेजना पड़ता है सर। अगर इंडिया के अंदर ही कोई ना कोई सस्टेनेबल एनर्जी हम बना लेते हैं किसी भी तरीके से सर, तो जिससे लगभग व्हीकल चल पाए, तो सर ये इंडिया के लिए बहुत बड़ी खबर हो जाएगी और बहुत ज़्यादा पैसा हमारे देश का पैसा हमारे देश के डेवलपमेंट में लगना स्टार्ट हो जाएगा सर। कंपनी का नाम देखिए Kotyark Industries Ltd सर, आज बारह परसेंट भागता हुआ नजर आया है सर। बहुत छोटा, बहुत छोटा फ्यूचर मल्टीबैगर आप समझ लो सर इसको। अब लोग बोलेंगे सर ये तो हज़ार का है यार, तुम चुप रहो।
चुप रहो, जवान तो लड़ाना ही मत, मुंह से आपको कोई आवाज़ नहीं निकल जाना चाहिए। जब सीधा सीधा बोला जा रहा है बहुत छोटा का मतलब बहुत छोटा, बस बात खत्म हो जाती है सर, बोलने की जरूरत नहीं है। इतना छोटा है कि समझ लो सर बहुत छोटा है, ठीक है। फ्यूचर मल्टीबैगर सर याद रखिएगा, चीज़ें बदलेगी, ज़माना बदलेगा, टाइम बदलेगा, समय बदलेगा, वक्त बदलेगा, नज़र बदलेगा, नज़रिया बदलेगा। फिर लोग बोलेंगे यार पहले नहीं बताया, पहले नहीं बताया, बाद में बता रहा है, ये वो ऐसा वैसा। तो समझने की कोशिश कीजिएगा, कुछ लोगों का आदत होता है, कुछ लोगों का बीमारी होता है, देर से सर उनको जो है होश आता है सर, देर से उनकी आंखें खुलती है। तो कहने का मतलब है सर, अब कुंभकर्ण छः महीने सोता है, इसका मतलब ये थोड़ी कि सब लोग छः महीने सोएंगे। उसी तरीके से सर कुछ लोगों का नींद जो है ना सर लंबे समय के बाद टूटता है, तो ज़रूरी नहीं है बाद में लोगों का, कुछ लोगों का डायलॉग रहेगा पहले नहीं बताया, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, जाने दो, अपना काम करते रहो सर, और लोगों का डायलॉग सुनते रहो, अपना काम करते रहो, ठीक है ना। और मैंने आपको बोला बहुत छोटी कंपनी है, मात्र 1100 करोड़ की कंपनी है सर। आज 12% भागा, इस वजह से stock यहाँ पर लगभग जो है 1100 करोड़ का हो गया ना, तो सर ये 1000 करोड़ की कंपनी थी सर ये, समझा करो। खबर तो देखो, खबर तो देखो sir, stock jump 20% after receiving order worth 564 crore. Sir 1000 crore की कंपनी है, इस कंपनी के पास ऑलरेडी 1000 करोड़ का ऑर्डर है, 564 करोड़ का तुरंत ऑर्डर मिल गया सर। कहाँ से आया भाई? तो I O C L, B P C L, H P C L, यहाँ देख सकते हो बायोडीजल के लिए सर इन्होंने धड़ाधड़ ऑर्डर देना स्टार्ट कर दिया सर। ये वो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो दो दो तीन तीन लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार रहती है सर। आ इनको पाँच सौ दो सौ करोड़ का ऑर्डर देने में कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं रहती है सर। इसलिए सर मैंने आपको बोला ध्यान रखिए, छोटी कंपनी बड़े बड़े कंपनियों के साथ पार्टनरशिप करके काम कर रही है। तो ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस या टिप्स नहीं है सर, जानकारी लीजिए, समझिए, देखिए, फिर आगे बढ़िए सर, ठीक है। कोई रिकमेंडेशन एडवाइस टिप्स नहीं है सर, कोई रिकमेंडेशन नहीं सर। कल के डेट में आप अपना ध्यान आप ही रखिएगा, ठीक है। और अगर stock Market में हो तो अपना demat account angel में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account बिल्कुल फ्री है सर, बिल्कुल फ्री है। अब तो देखोगे तो लगभग सर टाटा ईपीएल के साथ भी एंजल ने पार्टनरशिप कर लिया, जो कि बहुत बड़ी बहुत अच्छी बात है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपने demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल फ्री में सर।